Hello friends, welcome back to my channel. मैं reshutyagi आज आपको बहुत ही सुंदर गाउन की कटिंग और stitching दोनों ही बताऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मेरा अस्तर है, तो ये मैंने एक मीटर अस्तर लिया था। तो इसकी मैं जो लाइनिंग है वो लगाऊंगी ऊपर के कोटी में। तो ये देखिए, ये भी मैंने इस तरह से, क्योंकि इसका पना काफ़ी अच्छा था तो ये मेरा सवा मीटर था। इसकी कटिंग के लिए अस्तर है, इसको आप दो तरीके से कटिंग कर सकते हैं। या तो आप इसको लाइनिंग की तरफ से कर लीजिए, या फिर आप इस तरह से लाइनिंग, मतलब जो किनारी है ना, उसको आप सीधा भी ला सकते हैं या फिर आप नीचे ले लीजिए। तो मैं इस तरह से निकालूंगी तो ये कपड़ा मेरा काफ़ी बचेगा। तो मैं इस तरह से, एक सिंपल तरीका है, मुझे बच्चे का गाउन बनाना है तो इस तरह से मैंने कपड़े को फोल्ड किया। जितनी मेरी चेस्ट थी उसमें फोर करके मैंने दो इंच इसको मैंने फोल्ड कर दिया। आप कोई भी चीज़ को फोल्ड करेंगे तो ये ध्यान रखेंगे जितनी आपकी चेस्ट है, कोटी बना रहे हैं तो चेस्ट के अकॉर्डिंग और सूट बना रहे हैं तो हिप के अकॉर्डिंग। तो यहाँ से मैंने इस तरह से इसका तीरा इस तरह से आर्म होल लिया। आप अपने अकॉर्डिंग अपना नाप लेंगे, मैंने अपने अकॉर्डिंग लिया है। तो जितनी भी चेस्ट है उसमें मैंने एक इंच प्लस किया। यहाँ पर इस तरह से बिल्कुल सीधी लाइन करूँगी मैं। सीधी लाइन में इसलिए करूँगी क्योंकि फ्रेंड्स इसमें मुझे प्लेटें डालनी है, इसमें मैं कमर की कोई शेप नहीं लूँगी। जितनी मुझे इसकी लंबाई लेनी है उसकी लंबाई पे निशान लगाया, चेस्ट का फोर लिया और प्लस एक इंच और एक्स्ट्रा मेरा मार्जिन हो गया। इस तरह से गोलाई कर देंगे। यहाँ पर मैंने प्लेटों का निशान लगाया। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से प्लेटें डालने के बाद प्लेटें का तरीका सेम वही है, तीन इंच पे मैंने प्लेटों का निशान लगाया। यहाँ पर मुझे गला बनाना है तो ये मैंने ढाई इंच पे निशान लगाया और इस तरह से तीन इंच छोटा ही गला बनाऊंगी क्योंकि गाउन में छोटा ही गला अच्छा लगता है। इस तरह से मैं इसकी कटिंग कर दूंगी। हल्का सा इसको मैंने गोल ही कट किया है। यहाँ से इसको इस तरह से गोलाई की मैंने और सिंपल इसको कट कर दिया। अब मुझे इसमें कटिंग करनी है तो इसके लिए देखिए ये जो आ, निशान मतलब आप देख रहे होंगे फ्रेंड, ये जो इस तरह से सीक्वेंस का जो काम है ना, इसको मैं आगे लूँगी और प्लेन जो होगा मेरा पीछे होगा। मैंने इस तरह से रखा तो मेरा प्लेन नेट इतना ख़राब निकल रहा था, तो मैंने इसको चेंज कर दिया जिससे मेरा ऊपर प्लेन आ जाए और ये जो मेरा जो बॉर्डर है ना वो बिल्कुल एकदम बहुत ही अच्छा एक परफेक्ट लुक में आएगा।
यहाँ से मुझे कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं कट करना है, सब मैं बराबर ही कट करूँगी। काफ़ी टाइट ये कट हो रहा था, चार तय लगा के ही मैंने इसको रखा और ये जो मेरा बचा हुआ कपड़ा है इसमें मैं बाजू निकालूंगी। तो सवा मीटर मेरा ये था और एक मीटर मेरा कोटी का, एक मीटर मेरा ये था अस्तर और सवा मीटर मेरा कपड़ा था। तो गाउन बनाने के लिए ये आपकी कोटी के लिए हो गया मेज़रमेंट। आपको आइडिया भी लग गया कि आपको कितना कपड़ा चाहिए। सेम ऐसे ही मैं इसको अब पूरा कट कर दूंगी। यहाँ से मैंने गला कट किया। बहुत ही इजी है फ्रेंड्स ये गाउन या कुछ भी, ये थोड़ा टफ लगते हैं शुरू में, लेकिन बहुत इजी है बनाने में अगर आप तरीके से बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं इसको ऊपर से भी मैं कट कर दूंगी क्योंकि मुझे ये पलटने वाले गले बनाने हैं। इसमें मैं कोई भी उरेब पट्टी यूज़ नहीं करूँगी। इस तरह से मैं इसको रखूँगी और यहाँ पर ना इसमें गले में और आर्म होल पे सिलाई लगा दूंगी। अगर मुझे लेकिन इसमें बाजू लगानी है तो मैं इसमें आर्म होल की तरफ फिनिशिंग नहीं लूँगी, सिर्फ गले की तरफ ऐसे सिलाई लगाऊंगी और इसको मैं पलट दूंगी। तो ये आगे का और ये मेरा पीछे का, दोनों ही मेरे पीस कट हो गए हैं। फ्रेंड्स में काफ़ी धागे निकल रहे थे इस कपड़े में, लेकिन बनने के बाद ये बहुत ही सुंदर लगा। यहाँ से अब मुझे इसमें बाजू कट करनी है। सेम ऐसे ही ये कपड़ा था, इसकी चार तह बनाई, पफ स्लीव मुझे बनानी थी तो सिंपल ही मैंने इसकी कटिंग की। नीचे से मुझे पूरा ही कपड़ा लेना था क्योंकि इसमें सही से चुन्नटें आ जाएं। इसमें कोई भी चेस्ट का फोर या आधा इंच जैसे मैं सिंपल कटिंग बताती हूँ बाजू में, वो नहीं करना है। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कपड़ा ले सकते हैं। जितना ज़्यादा कपड़ा होगा उतना ही आपकी चुन्नटें प्लेटें अच्छे से आएंगी और ये पफ स्लीव बहुत ही सुंदर बनेंगी। इसमें मैं नीचे बॉर्डर लगाऊंगी जो मेरा साड़ी का था। अब मुझे ये जो मेरी साड़ी है ना, इसके अकॉर्डिंग मुझे इसमें कलियां कट करनी है। तो कली काटने के लिए फ्रेंड्स, जैसे आपकी हिप है, जितनी आपकी हिप है उसमें आप कोई प्लस नहीं करेंगे, उसको आप जितनी कली का बनाना है उससे आप डिवाइड कर दीजिए। तो मुझे ये बनाना है सोलह कली का। तो सोलह कली के लिए मैंने यहाँ से इस तरह से, ये देखिए इसमें दोनों तरफ बॉर्डर है, एक तरफ का बॉर्डर मैं पूरा ही हटा दूंगी और ये दूसरी तरफ से फ्रेंड ये जो कली होती है ना, इसमें थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा लगता है, तो यहाँ से मैं इस तरह से ये बॉर्डर हो गया मेरा और इस तरह से मैं इसको देखिए जितनी मेरी कोटी थी, अब मेरी थी जैसे बारह इंच, तो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जो भी है बारह तेरह इंच कोटी है उसको ऊपर रखिए और इस तरह से लंबाई नाप लीजिए। तो फिफ्टी फाइव के आसपास मेरी गाउन की लंबाई थी।
यहाँ पर अब आप जैसे मुझे आठ कली की, आठ कली मतलब जो मेरी जो कली की जो चौड़ाई है ना फ्रेंड्स, वो आठ इंच चाहिए। तो मैं आठ इंच पे एक निशान लगाया यहाँ पर, इस तरह से मैं निशान लगाऊंगी। तो देखिए मैं दोबारा से आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ। इस तरह से मैंने निशान लगाया, ये लगाया मैंने आठ इंच पे, तो आठ इंच पे ये निशान लगा। यहाँ बीच में इसका सेंटर पॉइंट लिया। सेंटर पॉइंट में मैंने जो मेरा डिवाइड किया था मैंने, उसमें मेरा डिवाइड होने के बाद आया दो इंच। तो दो इंच में मैं आधा इंच लूँगी सिलाई का मार्जिन, तो आ गया मेरा ढाई इंच। तो ये मैंने जो आठ इंच का सेंटर पॉइंट लिया था, तो मेरा आ गया इधर से और इधर से सवा सवा इंच। तो ढाई इंच मेरा ऊपर हो गया और ये नीचे मैंने लिया आठ इंच। तो यहाँ से मैंने इसको इस तरह से तिरछा लिया और फिर मैंने इधर से इसको तिरछा लिया। तो बहुत ही सिंपल तरीके से आप कली कट करेंगे। ये देखिए यहाँ से ऊपर का जो बॉर्डर मुझे नहीं चाहिए, मैं उसको पूरा ही कट कर दूंगी। बाद में मैं इसको काटूंगी ऐसे सीधा, और मेरा नीचे का पूरी हर कली में मेरा बॉर्डर आएगा। सिर्फ कली काटने का तरीका आप ध्यान से देखेंगे। यहाँ से इस तरह से कट हो गया। फ्रेंड्स, मैं ना अगर कोई चीज़ आपको समझ में नहीं आती, मैं कोशिश करती हूँ कि मैं बोल के ही उसको बहुत अच्छे से आपको समझा दूँ। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसको कट किया और ये इस तरह से एक कली कट हो गई। जो मेरी ये कली की शेप है सेम इसी तरह से ही मैं पूरी कलियां ही कट कर दूंगी। इसी तरह से ही मैं इसको रखती जाऊंगी। ये देखिए कोई भी आप एक तरफ का बॉर्डर पूरा कट कर देंगे और दूसरी तरफ का ऐसे ही, तो मेरा इधर की तरफ बॉर्डर था, ऐसे ही मैं काटती जाऊंगी। फ्रेंड देखिए हर बार ना थोड़ी एक शेप जो है कपड़े की वो मेरी बार बार कट रही है कलियों में, तो पहले मैंने इसका पूरा बॉर्डर हटा दिया जिससे मुझे बार बार दिक्कत ना आए। आप इसको पहले ही कट कर दीजिए, उसके बाद आप निशान लगा लीजिए। फ्रेंड देखिए कलियों को ना काटने का सबका तरीका एक अलग होता है। जैसे प्लाजो में कली और तरीके से कटेंगी, आ, आप मतलब जो सूट में कलियां हैं वो दूसरे तरीके से कटेंगी। तो इसी तरह से ही एक कली आप कट करेंगे और ऐसे ही आप कलियां काटते जाएंगे।
आप कोई भी पिन वगैरह लगा लीजिए जिससे आपकी कली इधर उधर ना हो और आसानी से कट जाए। कली काटने में काफ़ी टाइम लग जाता है, तो इसलिए आप अच्छे से तरीके से कलियों को ऐसे ही कट करेंगे। यहाँ पर एक एक कली काटने में बहुत टाइम लग रहा था फ्रेंड्स, तो इस तरह से जो मेरे स्टूडेंट है उसने डबल कपड़ा किया और बहुत ही स्पीडली इस तरह से कलियाँ कट करनी शुरू कर दी। ये देखिए, तो आठ कली मेरी आगे की है और आठ कली मेरी पीछे की, तो सोलह कली का ये गाउन बन रहा है। इस तरह से मेरी सभी कलियाँ कट गई हैं। आठ कली मेरी आगे की थी और आठ कली पीछे की, तो सोलह कली का ये गाउन बनेगा। तो इस तरह से मेरी सोलह कलियाँ कट गई हैं। अब मुझे इसका जो लाइनिंग थी ना अस्तर, मुझे उसकी कटिंग करनी है, क्योंकि इसमें ना मैं केन केन नहीं लगाऊंगी। केन केन के लिए मैं अलग से स्कर्ट बनाऊंगी, तो मैं हर गाउन हर स्कर्ट पे मैं उसको डाल सकती हूँ। इसकी वीडियो भी मैंने डाली हुई है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरह से कपड़ा है उसकी मैंने इस लगाई, ये देखिए ऐसे कपड़ा लिया। थोड़ा सा मुझे इसका घेर सही था तो ज़्यादा चाहिए, तो मैंने इसको इस तरह से जैसे पेटीकोट होता है ना उस तरह से मैंने इसकी कटिंग की। यहाँ पर मैंने इसकी, आप ना अपने अकॉर्डिंग कई तरीके से फ्रेंड्स जो अंदर की लाइनिंग है ना उसकी कटिंग होती है, तो जो भी हिप है उसके अकॉर्डिंग ही आप इसमें लगाएंगे। तो मैंने ना इसको थोड़ा एक्स्ट्रा किया है क्योंकि बच्चा है तो थोड़ी ना एक दो चुन्नटें भी आ जाएं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर जो भी आपकी हिप है उसका मैंने लिया फोर और यहाँ पर मैंने इसमें दो इंच प्लस करके इसकी मैंने कटिंग कर दी। इस तरह से आप इसको कट कर देंगे। हिप का फोर लिया और उसमें मैंने किया दो इंच प्लस, तो सिलाई का मार्जिन भी उसमें आ जाएगा, थोड़ी लूजनेस भी आ जाएगी और अच्छे से कटिंग भी हो जाएगी। ये देखिए मैंने बिल्कुल इसको पेटीकोट की तरह ही कट किया है। यहाँ से मैंने इसको इस तरह से, इसमें मैंने सिर्फ मोड़ने का ही प्लस किया है, ऊपर से मैंने कोई प्लस नहीं किया है क्योंकि ये गाउन है तो ये इसी तरह से ही कलियों में ही अटैच हो जाएगा। इसको हम अलग जोड़ेंगे और उसको मैं अलग जोड़ूंगी। उसकी सभी कलियों को एक साथ ही जोड़ दूंगी, आठ आगे की और आठ पीछे की।
यहाँ पर आप इसको बंद भाग को कट कर सकते हैं या नहीं, वो आपका मन है, लेकिन मैंने इसको कट किया है। तो इस तरह से ये यहाँ पर इस तरह से कट गया ये। अब मेरा ये जो कलियाँ हैं इनको मैं बिल्कुल इस तरह से सिल दूँगी, सभी कलियों को आपस में ऐसे ही जोड़ दूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स ये दोनों ही कल दोनों तरफ से ही उरेब है, सीधा किधर से भी नहीं है, तो इजीली ऐसे ही जुड़ती जाएंगी कलियाँ। अब मैं इसके आपको देखिए इस तरह से मैंने इसकी सभी कलियों को जुड़वा दिया है और ऐसे ही मैंने आगे पीछे दोनों तरफ कलियाँ जुड़ गई हैं। ये लाइनिंग भी मैंने इसी तरह से ही जोड़ दी है। दोनों ही चीज़ जुड़ने के बाद इस तरह से हो गई हैं। ये देखिए यहाँ पर अब आप इसको इस तरह से सिल दीजिए। ये देखिए ये थोड़ा एक्स्ट्रा है तो यहाँ पर इसमें एक एक दो दो चुन्नटें मैं डाल दूँगी, जिससे कि आराम से सही अच्छे से घेर आ जाए। अब मुझे इसकी कोटी को सिलना है तो यहाँ पर इस तरह से मैंने इसको उल्टा रखा और यहाँ पर ऐसे सिलाई लगा दी। और मैं इसको अब सिलाई लगाने के बाद यहाँ पर मैं ऐसे धीरे धीरे कट लगाऊंगी। फ्रेंड्स कट लगाते वक्त सिलाई नहीं कटनी चाहिए, नहीं तो आपको दोबारा से सिलाई लगानी पड़ेगी। और इस तरह से आप फोल्ड कर दीजिए। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर मैं इसके चारों तरफ सिलाई लगा दूंगी। बहुत ही अच्छे से ये हो गया। और इसके ऊपर भी आप इस पे यहाँ पर सिलाई लगा दीजिए। आगे पीछे दोनों ही पीस मैं इस तरह से तैयार करूँगी। ये देखिए दोनों ही पीस मेरे रेडी हो गए हैं। अब मुझे इसमें प्लेटें डालनी है। प्लेटें डालने के लिए जैसा मैंने जो निशान लगाया था उसी के ही अकॉर्डिंग प्लेटें डल जाएंगी। तो सबसे पहले मैं इसके कंधे जोड़ना आपको बताती हूँ। तो देखिए थोड़ा सा ध्यान देंगे फ्रेंड्स, ये जो मेरा यहाँ पर मैंने अस्तर को बाहर निकाला, इसको मैंने इस तरह से रखा। ये देखिए ध्यान से दोबारा से दिखाती हूँ मैं आपको। सीधा है ये मेरा, दोनों ही सीधे थे। इस तरह से मैंने इस पे ऐसे सिलाई लगाई, इसको मैंने पलट दिया तो ये मेरा उल्टी तरफ पहुंच गया अस्तर। तो दोनों ही तरफ देखिए कितने अच्छे से मेरे कंधे जुड़ गए हैं।
एक कपड़ा लिया, उसके ऊपर ये रखा और फिर उसके ऊपर अस्तर रख के पलट दिया। सिंपल तरीके से ये बन गया है। इसमें मुझे यहाँ पर मैं इसको अस्तर को इस तरह से जोड़ दूंगी, इसमें यहाँ प्लेटें डाल दूंगी और इसमें सिलाई लगा दूंगी। यहाँ पर इस तरह से ये रेडी हो गया है। अब इसमें यहाँ पर आप देखिए ये इस तरह से है और इसमें यहाँ पर प्लेटें डालनी है। प्लेटें डालने के बाद ही आप इसको इस तरह से सिलेंगे। आप फ्रेंड्स अगर प्लेटें नहीं डालेंगे और बिल्कुल फिटिंग का पहनेंगे ना तो थोड़ी सी वो दिक्कत आएगी, लेकिन अगर आप प्लेटें नहीं डालना चाहते हैं तो मत डालिए और साइड से कमर की हल्की सी शेप दे दीजिए। सेम ऐसे ही आगे का करेंगे। दोनों हिस्से मैंने जोड़ दिए हैं। यहाँ से साइड से लेंगे और इस तरह से इसमें कमर तक हल्की सी शेप देंगे और ये देखिए इसको अलग सिलेंगे। यहाँ से हल्का सा फिर ऊपर उठाएंगे इस कपड़े को और फिर इसको इस तरह से अलग सिल देंगे। तो बहुत ही सिंपल तरीके से ये बन गया है। दोनों ही तरफ इस तरह से सिलाई लगा देंगे, बॉर्डर है नीचे और उसमें मोड़ देंगे। अब मुझे बाजू पे डिजाइन बनाना है, मुझे ये बॉर्डर ही लगाना था, तो जितनी बाजू की गोलाई है उसमें दो इंच प्लस कर लीजिए। यहाँ पर इस तरह से देखिए मैंने कैसे बॉर्डर को रखा है, ये इस तरह से किनारी नहीं आएगी तो आपको ये जो किनारी वाला हिस्सा है ना इसमें ही प्लेटें डालनी है। इस तरह से करके पूरे में प्लेटें डाल दीजिए। किनारे की तरफ से मैंने प्लेटें डाल दी हैं, क्योंकि किनारे की तरफ से मैं डालूंगी तो मेरा ये नीचे की तरफ वो आएगा। यहाँ पर मैंने दूसरा बॉर्डर जोड़ लिया है। ये इस बॉर्डर को मैं ऐसे करके यहाँ पर मैंने देखिए जोड़ दिया और अब मैं इसको इस तरह से पलटूंगी और इसको ऐसे सिलाई लगा दूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से ये सिलाई लगाने के बाद बहुत ही सुंदर से मेरा ये बाजू रेडी हो गई है। जो आपकी फिटिंग है वहाँ सिलाई लगाएंगे और किनारे पे इसमें सिलाई लगा देंगे। किनारे पे सिलाई लगाने के बाद अब मुझे जैसे सिंपल गोलाई में बाजू जोड़ते हैं ना, सेम उसी तरह से ही जोड़ेंगे। तो यहाँ से और यहाँ तक मैंने एक दो दो इंच मैंने इसको सिल लिया है। ये देखिए यहाँ से लिया मैंने, अंदर से हाथ किया और इस तरह से ऐसे निकाल दिया कपड़ा। बीच का सेंटर पॉइंट मैंने लगाया, वहाँ पर आप पिन लगा लीजिए। थोड़ा सा आप इधर से सिलाई करेंगे और उसके बाद जो भी कपड़ा है उसमें आप इस तरह से चुन्नटें डाल देंगे।
इसी तरह से ही आपकी एक बाजू कंप्लीट हो गई है। ये देखिए, बहुत ही सुंदर तरीके से ये बाजू बन गई है। ऐसे ही आप दूसरी बाजू भी लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स बताइए आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। मेरी वीडियो को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरी वीडियो को शेयर कीजिए और मुझे कमेंट्स में बताइए मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। नमस्कार।